Hello guys, 100 word per minute editorial dictation start होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। आज हम यदि खुली हवा में सांस ले रहे हैं तो उन असंख्य शहीदों और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की बदौलत जिन्होंने आज़ादी का बीज रोपा और उसे अपने लहू से सींचा, वही बीज आज़ादी के चौहत्तर सालों में विशाल वटवृक्ष का रूप ले चुका है। आज भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। सात दशक के दौरान में भारत ने बेशक सभी क्षेत्रों में तरक्की की है। विज्ञान, तकनीक, कृषि, साहित्य, खेल आदि सभी क्षेत्रों में देश का तिरंगा लहराया है, लेकिन इसके इतर हमने बहुत कुछ खोया भी है, जैसे समन्वयवादी दृष्टिकोण, नैतिक मूल्य, धार्मिक सहिष्णुता, परस्पर प्रेम और भाईचारे का भाव आदि आदि। ऐसे में कई गंभीर सवालों पर विचार करना ज़रूरी हो जाता है, जैसे आज़ादी के साढ़े सात दशक बाद भी आबादी का बड़ा हिस्सा विकास की मुख्य धारा से कटा है। शिक्षा का अधिकार मिला, लेकिन इसमें एकरूपता नहीं है। आज भी करोड़ों बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं। गरीबों के लिए सरकारी स्कूल हैं, लेकिन वहाँ शिक्षकों की भारी कमी है। इसी तरह स्वास्थ्य सेवाओं का जो हाल है वह किसी से छिपा नहीं है। देश का अन्नदाता किसान आज भी कर्ज और खुदकुशी के लिए मजबूर है। वैश्वीकरण की दौड़ ने लघु और कुटीर उद्योगों का बंटाधार कर दिया है। राजनीति की बात करें तो आज भी संसद और विधान मंडलों में दागियों की भरमार है। राजनीति परिपक्वता का घोर अभाव देखने को मिल रहा है। आज भी ऊंच नीच, लैंगिक असमानता, भाषा, क्षेत्र, जाति, वर्ग, धर्म का भेदभाव समाज में गहरी जड़ें जमाए हुए हैं। ऐसे में हम कैसे कहें कि हम आज़ाद हैं। आज़ादी का मूल मकसद तो कोसों पीछे छूट गया। पैरा। भारत जैसे एक अरब चालीस करोड़ आबादी वाले देश की अर्थव्यवस्था क्या सुचारू रूप से तभी चलेगी जब यहाँ हर प्रतिष्ठान का निजीकरण कर दिया जाएगा? क्या लोगों की तकलीफों व बेरोजगारी की समस्या का निदान इसी में है? रेलवे, जीवन बीमा, तेल कंपनियों, बैंकों, एयरलाइनों के बाद दो अगस्त को सामान्य बीमा व्यवसाय संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस को ध्वनिमत से पारित कर दिया गया। अब इस क्षेत्र की कंपनियों का मालिकाना हक धन्ना सेठों के हाथों में चला जाएगा। फिर हमने देखा ही है कैसे रेल भाड़े में ज़बरदस्त बढ़ोतरी की गई, यहाँ तक कि प्लेटफॉर्म टिकट को पाँच रुपये से सीधे पचास रुपये कर दिया गया, यानी एक हज़ार फ़ीसद की वृद्धि। भारत में आज भी सत्तर प्रतिशत आबादी की मासिक आय दस हज़ार या उससे भी कम है। ऐसे में क्या हम लोग निजीकरण से बढ़ने वाले सेवाओं के मूल्य को बर्दाश्त कर पाएँगे? पैरा कोरोना महामारी के कारण वर्ष दो हज़ार उन्नीस में होने वाली प्रस्तावित जनगणना समय से नहीं हो सकी है और अब इसे अगले साल यानी दो हज़ार बाईस में कराने की बात चल रही है। सामान्य प्रक्रिया के पालन की स्थिति में मुख्य जनगणना के एक वर्ष पहले घरों की सूची तैयार की जाती है। उसके बाद सरकार द्वारा निर्धारित प्रपत्र में विभिन्न जानकारियों के साथ जनगणना की जाती है। आगे होने वाली जनगणना की प्रक्रिया की चर्चा प्रारंभ होने के साथ ही हमारे कुछ राजनीतिक नेताओं की बौद्धिक दुर्बलता भी सामने आ रही है और वे अगली जनगणना में जाति की भी गणना करने की मांग कर रहे हैं। हमारे समाज को जातियों में बांटकर पहले ही काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है और अब जबकि समय के साथ जातीय कट्टरता कुछ कम हो रही है, फिर से समाज को जातीय सरगर्मी की चर्चा में झोंकना बौद्धिक दुर्बलता की निशानी है। वास्तव में कुछ नेताओं द्वारा जातीय गणना की मांग करना उनकी जाति राजनीतिक स्वार्थ का प्रमाण है। जातीय जनगणना की मांग वही जातिवादी नेता कर रहे हैं जिनकी राजनीतिक दुकानदारी ही सिर्फ जातीय आधार पर ही चलती है। इसलिए जातीय गणना की मांग करने वाले नेताओं से आग्रह है कि वे कृपया अपनी सोच को जातीय संकीर्णता से मुक्त करें और सरकार से आग्रह है कि वह संकीर्ण जातीय सोच वाले लोगों की प्रतिगामी मांग पर ध्यान नहीं देते हुए सही ढंग से जनगणना कराना सुनिश्चित करें। पैरा। हाल में लोकसभा और राज्यसभा में जिस तरह की स्थितियां देखने को मिली, उससे सदन की गरिमा गिरी है और लोकतंत्र शर्मसार हुआ है। जबरदस्त हंगामा, नारेबाजी, तख्तियां लहराने व कागज फाड़ने के साथ आसन पर चढ़ना और महिला मार्शल से हाथापाई और अमर्यादित आचरण जैसी घटनाओं के कारण सदन बाधित हुआ और बिना चर्चा के सत्ता पक्ष ने भी जरूरी विधेयक भी पास कर लिए, लेकिन कोरोना महामारी, किसान आंदोलन और अर्थव्यवस्था की हालत जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा नहीं हो सकी। हंगामे का सत्र संपादकीय में उल्लेख है कि सरकार ने विपक्ष की नहीं सुनी और बहस के लिए तैयार नहीं हुई तो विपक्ष ने सदन के बजाय सड़क पर उतरना उचित समझा। मजबूत सरकार को तो अंतिम दिन तक चर्चा के लिए तैयार रहना चाहिए था, क्योंकि होना वही था जो सत्ता को पसंद हो और वही हुआ भी। नियम, प्रक्रिया तथा मर्यादा के पालन के साथ सदन में चर्चा के कारण भारत को विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक कहे जाने वाले देश में समय से पूर्व सदन का अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने तथा सदन में कदाचरण होने से सत्ता और विपक्ष को कोई हानि या परेशानी नहीं हुई, बल्कि कार्यों लंबित होने से जनता का नुकसान हुआ है। पैरा। टोक्यो ओलंपिक में भारत ने एक स्वर्ण, दो रजत पदक सहित कुल सात पदक जीतकर यह स्पष्ट कर दिया कि देश में नई खेल संस्कृति का उदय हो चुका है। ओलंपिक के इतिहास में यह भारत का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है।
एथलेटिक्स में भारत को पहली बार स्वर्ण पदक मिला। ओलंपिक टीम के सभी खिलाड़ी बधाई के पात्र हैं क्योंकि उन्होंने सीमित संसाधनों के बीच अपनी मेहनत और लगन के दम पर यह मुकाम हासिल किया है। हमारे देश में प्रतिभावान खिलाड़ियों की कोई कमी नहीं है, सिर्फ उन्हें उचित अवसर और मार्गदर्शन की आवश्यकता है। स्टॉप।